नमस्कार दोस्तों, Mayanagri में आपका स्वागत है। हाजिर हूं मैं एक दिलचस्प जानकारी के साथ। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। नब्बे के दशक के सुपरस्टार Govinda का हिंदी फिल्मों में ऐसा stardom था कि वो एक ही समय पर दर्जनों फिल्में करते थे। फिल्म मेकर्स महीनों उनकी डेट का इंतजार करने को तैयार रहते थे। करियर के पीक पर Govinda ने Karisma Kapoor, Raveena Tandon, Rani Mukherjee सहित कई एक्ट्रेसेस के साथ काम किया था। लेकिन एक एक्ट्रेस ऐसी थी जिनके साथ Govinda की जोड़ी को काफी पसंद किया जाता था। इन दोनों ने साथ में कई फिल्मों में काम किया था और उनकी लगभग सभी फिल्में हिट रही थी। वो एक्ट्रेस हैं Neelam Kothari. Govinda और Neelam Kothari की जोड़ी उस दौर की सबसे हिट जोड़ी थी। उन दिनों दोनों को हिट की गारंटी माना जाता था। उस दौर में जितनी सफल दोनों की फिल्में थीं, उतना पॉपुलर उनका रिलेशनशिप भी था। उनके अफेयर की खबरें चारों तरफ छाई रहती थी। Govinda ने खुद अपने पुराने इंटरव्यू में Neelam Kothari से शादी की इच्छा जाहिर की थी। 1990 में स्टार डस्ट को दिए इंटरव्यू में Govinda ने नीलम के लिए अपनी मोहब्बत का सरेआम इजहार किया था। उन्होंने बताया था कि वो एक्ट्रेस से शादी करना चाहते थे और इसलिए उन्होंने Sunita Ahuja से सगाई भी तोड़ दी थी। उन्होंने कहा था, मैं और नीलम बैक टू बैक फिल्मों में साथ काम कर रहे थे, जिसकी वजह से हमारी नज़दीकियां काफ़ी बढ़ गई थी, लेकिन हम दोनों अलग-अलग क्लास से ताल्लुक़ रखते थे और मैं ये बात अच्छी तरह से जानता था। वो आगे कहते हैं, मैंने एक छोटी सी बात पर लड़ाई के बाद सुनीता से अपनी सगाई तोड़ ली थी और अगर पाँच दिन बाद वो मुझे फ़ोन नहीं करती तो शायद मैं नीलम से शादी कर लेता। मैं उनसे शादी करना चाहता था और मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ गलत है। एक्टर ने Sunita Ahuja संग अपनी शादी को कई साल तक दुनिया से छिपा कर रखा था। वो उन दिनों Neelam Kothari संग काम कर रहे थे, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने एक्ट्रेस को अपनी सीक्रेट शादी के बारे में भनक भी नहीं लगने दी थी। Govinda ने आगे कहा था कि वो और Neelam Kothari बहुत ही अलग-अलग परिवार से ताल्लुक रखते थे और एक्ट्रेस ये बात जानती थी। वो किसी स्मार्ट अच्छे घर के लड़के से शादी करना चाहती थी। Govinda के मुताबिक वो दोनों इतने अलग थे कि शादी हो भी जाती तो शायद वो कुछ ही समय में अलग हो जाते। तो दोस्तों, कैसी लगी ये दिलचस्प जानकारी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। फिर हाजिर रहूंगा ऐसी ही एक दिलचस्प जानकारी के साथ। बने रहिए Mayanagri के साथ। नमस्कार।